हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि आज की IBPS RRB clerk pre की सारी शिफ्ट हो चुकी हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स थे जिनका आज rrb clerk pre का एग्ज़ाम था। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरे 68, 70, 65, 74, 76, 80 आउट ऑफ 80 attempt हुए हैं, तो क्या सर मेरा प्री एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा? क्या मेंस की तैयारी शुरू कर दें या प्री के रिज़ल्ट का इंतज़ार करें? अगर attempt की बात करें तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के काफ़ी अच्छे attempt भी देखने को मिले हैं और 70 प्लस काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के attempt हुए हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स के 62, 64, 65 भी attempt हुए हैं। अगर एक एवरेज attempt की बात करें जो आज हमें देखने को मिले हैं वो 60 से लेकर 70 के बीच में देखने को मिले हैं। अगर लास्ट ईयर की कट ऑफ की बात करें तो काफ़ी सारे स्टेट में काफ़ी हाई कट ऑफ देखने को मिली थी, जैसे गुजरात हुआ, राजस्थान हुआ, उड़ीसा हुआ, वेस्ट बंगाल हुआ, बिहार हुआ, हरियाणा हुआ, पंजाब हुआ, यहाँ काफ़ी हाई कट ऑफ गई थी। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स परेशान हैं कि सर मेरे स्टेट की कट ऑफ हाई गई थी, इस बार मेरे कम attempt हुए हैं, तो सर क्या मेरा प्री क्लियर हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा और सर क्या गुड attempt होंगे। देखो दोस्तों, मैंने पहले भी कहा है कि मेंस की तैयारी आपकी डिपेंड नहीं करती है कि आपके कितने attempt हुए हैं या आप प्री के रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हो। ऐसा तो है नहीं कि साल में एक एग्ज़ाम है, काफ़ी सारे एग्ज़ाम हैं, तो आपको मेंस की तैयारी आपको एग्ज़ाम के अगले दिन से ही शुरू करनी है, आपके कितने भी attempt रहे हैं। और अगर अगर गुड attempt की बात करें तो 65 प्लस आप करके आए हो तो बिल्कुल आप किसी भी स्टेट से हो, आप मेंस की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत सारे मेंस एग्ज़ाम आपको देने हैं। rrb po mains है, sbi clerk mains है, ibps po mains होगा, sbi po mains होगा, ibps clerk mains होगा। और आपको पता है कि आप प्री के रिज़ल्ट का इंतज़ार करोगे और प्री के रिज़ल्ट के बाद आपको उतना समय नहीं मिलेगा कि आपको मेंस की तैयारी उतने अच्छे लेवल की कर पाओ। और प्री निकालने से अकेली जॉब नहीं मिलेगी, आपको मेंस अच्छा करना पड़ेगा। जितना अच्छा आप मेंस की तैयारी करोगे उतनी जल्दी आपके चांसेस बढ़ जाएँगे। अगर मान लीजिए आप छः सात एग्ज़ाम लगातार देते हो और उसमें से आपके एक दो भी आप मेंस देते हो, लेकिन आपकी मेंस की तैयारी बहुत अच्छी है, तो सिलेक्शन कितने में लेना है, एक जॉब लेनी है आपको, इसलिए आप मेंस की तैयारी में लग जाइए। बाकी जिनका भी एग्ज़ाम आज था तो आप कमेंट में ज़रूर बताएँ कि कितने आपके attempt रहे हैं, किस शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम था और किस स्टेट से आपने फॉर्म अप्लाई किया था। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।